यह देखो पूरे छट्त्य लेके बैठे हुए है और कुछ लोग दूप में बैठे हुए देख सकते हैं यहां पे ने शिल्फ वह भी इतरन किये जा रहा है तो हलो दोस्तो स्वागात है हमारे और एक नए वीडियो पर आज की वीडियो में आप लोगों लेकर आए हैं दोस्तो बालो जहां पंडी श्री प्रदीप मिश्राजी के कथा हो रहा है स्विव महापुरान कथा जिसका आज चौथा दिन है और काफी ज्यादा भीड है तो मे खड़ा यहां से लगबग चार किलो मिटर पैदल जाना पड़ेगा क्योंकि यहीं पे आप लोगों को पार्किंग लगाने के लिए दिया हुआ है इसके आगे आप लोगों को गाड़ी नहीं मिलेगा जाने के लिए यह है दोस्तों देख सकते हो में चोप यह बालो सेशन यहां से लगबग 500 मिटर के दूरी में है और हम लोगों को इस सेड़ जाना है देख सकते हो पूरा बेरिकेट लगाया गया है यहां पर अंदर कोई भी गाड़ी को जाने नहीं दे रहे हैं देख सकते हो काफी लोग पैदल भी जा रहे हैं मंदिर यहाने के पुजा इसकाल पर काफी लोग जा रहे हैं अभी क्योंकि कथा शुरू नहीं हुआ है लोगों का बीड़ बढ़ते जा रहा है देख सकते पूरा प्रिस प्रिसासन भी लगे ही है जगा जगा बेरिकेट लगाया गया है यह प्रवेश द्वार है सामने में देख सकते परसाद मिल र विश्राम करने के लिए दिया गया है दोस्तों यहां पर हो रहा भव्य बंडारा देख सकते हो काफी बड़ा पंडाल लगा हुआ है काफी लोग खावी रहे हैं तो अभी उतना ज्यादा भीर नहीं है क्योंकि अभी कथा चालू नहीं हुआ है जैसे भी कथा चालू होगा फिर कथा खतम होने के पाद यहां पर लोग अपना भूजन करने के लिए आएंगे देख सबके क्या भव्य पंडाल लगा हुआ है सिर्फ भंडारे का यह पंडाल है तो अभी आप लोगों सामने लेके चलता हूँ दिखाता हूं देखो सामने में कितना भव्य पंडाल अब यहां पर अपना के भूजन कर रहे हैं पर अधिया दूस्ता हम लोग पहुंच घए कथा इस तल्व पास में और यह आख फीड़ दो हीतना ज्यादा हो चुका है कि आप लोगों क्या बत्तों देखके समय सकते हैं इतना ब्शादा भीड़ है यहां पर जैसे जैसे जै पुहा कवीतरन क्या जा रहा है इतना ज्यादा भीड़ हो गया है यह थोड़ा से दूर हो गया तो यहां पर आप लोगों को पूरा मेला दिखेगा लगा हुआ और सामने में पहुंच चुक है हम लोग से शाल के यहां से कम से कम पांच मिम्र के दूरी में पर देख सकते हैं यहां पेद्धार और तीन तो डूम से लगा हुआ है और चोड़ा से चोड़ा होगा है और यहां का महल कितना ज़्यादा दीख रहा है तो अभी कथा शुरू नहीं हुआ है कथा शुरू होने वाला है और यहां का भीड़ देखो आप लोगों को मैं एक बर जुम करें दिखाता हूँ तो यह देख सकते हैं कितना ज़्यादा भीड़ दिख रहा है आज सीव महापुरान कथा का चौथा दिन है और इतना ज़्यादा और आज सावन भी खतम होने वाला है तो यह देख सकते हैं सब कथा सुनने के लिए दूर दूर से लोग आये हुए है लोग कथा इस तालगे पंडाल में पहुँच चुके हैं देख सकते हैं इधर पंडाल लगा हुए है काफी ज़्यादा भी खतम है देख सकते हैं दोस्तों कितना ज़्यादा भीड़ो चुका है पूरा तीन सैट था तीन सैट भरने के बाउजित अलग से और फिंट लगाया गया है तो भी छोटा पढ़ गया है सब छटा धर धर के देख सकते हो बैठे में कथा सुनने के लिए और अभी भी लोग आ रहे हैं अपना अपना जगा बना बना कर बैठ रहे हैं तो यहां से तो भी दूरुजी नहीं दिख रहे हैं आप लोग अनुमान लगा सकते हो कितना ज़्यादा यहां पर भीड़ है और यहां देखो पुरा डूम सेट के बाहर हैं बैठे हुए है इस सेट भी और यह देख सकते हो जो बड़ा डूम सेट है उसमें पुरा खचा का भीड़ हुआ है काफी ज्यादा भीड़ देखने के लिए मिलता है यहां पर देख सकते हो और अभी आप लोगों की लेगे चलता है सामने दिखाने के पूसिस करता है और यहां भी देख सकते हैं पुरा डूम सेट के बाहर हैं बैठके कथा देख रहा है देख सकते हैं अंदर है कितना ज्यादा भीड़ है पुरा खचा खच है तीन डूम सेटे दोस्तों यहां पर तीनों भीड़ है उसके बाहर में लोग बैठे हुए है बल attendanceे दों अंर डूम भीड़ करता है के अल भीड़ करता है आल ऊंदर के बाहर खचा का मुतमों इस के बाहर है